हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा daksh kisan और kisan sarthi portal के बारे में। अ, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये दोनों पोर्टल जो है वो आपको ऑफर करते हैं स्किल डेवलपमेंट ट्रेनिंग प्रोग्राम, जहां पे आप ऑनलाइन एलएमएस यानी लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम यानी वेब बेस्ड टेक्नोलॉजी के थ्रू कोई भी कोर्स यानी कोई भी प्रोग्राम एग्रीकल्चर के रिलेटेड ज्वाइन कर सकते हैं और सीख सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करने जा रहे हैं daksh kisan के रिलेटेड। daksh kisan इस पोर्टल पे जो कंटेंट और मैनेजमेंट सिस्टम है उसे हैंडल कर रही है agriculture production department of jammu and Kashmir. जो इस स्कीम को चला रही है वो agriculture production department of jammu and Kashmir के थ्रू चलाया जा रहा है। इस पे टोटल एलएमएस यानी learning management system web based technology है, जहां पे आप ऑनलाइन किसी भी कोर्स को ज्वाइन करके सीख सकते हैं। और इसका जो इंटरफेस है वो बिल्कुल यूज़र फ्रेंडली है, बिल्कुल इजी है। आप आराम से इस पर अपनी रजिस्ट्रेशन करके आराम से कोई भी कोर्स ज्वाइन करके सीख सकते हैं। इसमें आपको टोटल 121 सर्टिफिकेशन कोर्स मिलते हैं, जिस पे 1600 मल्टी लैंग्वेजेस वीडियोज़ हैं और, और 20,000 पेज हैं जहां पे आप लर्निंग मटेरियल रीड कर सकते हैं इन चार लैंग्वेज में, जिसमें कि उर्दू, हिंदी, डोगरी और कश्मीरी शामिल हैं। और आप, अ, इन एडिशन इंग्लिश में भी रीड कर सकते हो। और सबसे बड़ी बात इस पोर्टल की ये है कि यहाँ पे आपको चैट बॉट का जो है वो सपोर्ट मिलता है, यानी आप, अ, इन चारों लैंग्वेज में, अ, चैट बॉट के साथ चैट करके कुछ भी पूछ सकते हैं। और इसकी जो है आप मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से। तो अब मैं आपको बताऊंगा कि आप इसकी रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं। अगर आपके पास सीएससी है तो सीएससी के अंडर कैसे कर सकते हैं, और अगर आप सेल्फ से करना चाहें तो आप सेल्फ से भी इसकी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं आपको दिखा देता हूं कि आप एक न्यू रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं। So let's get started. Daksh Kisan पे रजिस्ट्रेशन के लिए सबसे पहले आपने अपने मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप में कोई सा भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है। उसके बाद सर्च बार में आके आपने टाइप कर लेना है daksh kisan और इंटर कर लेना है। आपके पास जो पहली वेबसाइट ओपन होकर के आ जाएगी daksh kisan dot J K dot G O V dot in, इस पर आपने क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपके पास इस तरह से इसका होम पेज ओपन होकर के आ जाएगा, जहां पे आप सारी इंस्ट्रक्शन रीड कर सकते हैं। बाकी जो जो भी इस, अ, पोर्टल पे फीचर्स वगैरह दिए गए हैं वो आप यहाँ पे रीड कर सकते हैं। उसके बाद सिंपल न्यू रजिस्ट्रेशन के लिए आपने यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक कर लेना है। देन उसके बाद आपके पास इस तरह से ये लॉगिन पोर्टल ओपन होकर के आ जाएगा। यहाँ पे आपको दो टाइप से आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अगर आप सीएससी के थ्रू करना चाहते हैं रजिस्ट्रेशन तो आपने फर्स्ट लिंक पे क्लिक कर लेना है लॉगिन विद सीएससी, और अगर आप सेल्फ से रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो आपने यहाँ पे क्रिएट अ न्यू अकाउंट इस पर क्लिक कर लेना है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि आप सीएससी के थ्रू daksh kisan के अंदर रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं किसी भी किसान की। तो उसके लिए सबसे पहले आपने यहाँ पे क्लिक कर लेना है लॉगिन विद सीएससी। अ, अगर आपसे सीएससी आईडी और पासवर्ड मांगते हैं तो आपने वो फिल करके लॉगिन कर लेना है। और अगर आपके, अ, ब्राउज़र में ऑटोमेटिकली सीएससी आईडी सेव होगी तो ये ऑटोमेटिकली लॉगिन हो जाएगा।
उसके बाद यहाँ पर आपके पास ऊपर शो हो जाएगा रजिस्टर न्यू यूज़र और सामने आपकी C S C I D show हो जाएगी। तो सबसे पहले आपने जिनकी रजिस्ट्रेशन करनी है, जिस भी किसान की रजिस्ट्रेशन करनी है, उनका फर्स्ट नेम यहाँ पे फिल कर लेना है। उसके बाद उनका लास्ट नेम फिल कर लेना है एज़ पर आधार। उसके बाद फादर नेम फिल कर लेना है। उसके बाद आपने ईमेल आईडी फिल कर लेनी है। अगर आप ईमेल आईडी फिल नहीं भी करते तो कोई दिक्कत नहीं है, ये मैंडेटरी नहीं है। उसके बाद यहाँ पे आपने उनका एड्रेस फिल कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपने डिवीज़न सेलेक्ट कर लेना है। अगर वो जम्मू डिवीज़न से बिलोंग करते हैं तो आप जम्मू सेलेक्ट कर लें, अगर वो कश्मीर डिवीज़न से बिलोंग करते हैं तो वो कश्मीर डिवीज़न आप सेलेक्ट कर लें। उसके बाद यहाँ पे आपने अपनी डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट कर लेना है, यानी जिस भी डिस्ट्रिक्ट से वो किसान बिलोंग करता है वो डिस्ट्रिक्ट आपने यहाँ पे सेलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद यहाँ पे आपने लोकेशन टाइप सेलेक्ट कर लेनी है, अगर वो रूरल एरिया से है तो रूरल सेलेक्ट कर लेंगे, अगर अर्बन से है तो अर्बन सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे ब्लॉक सेलेक्ट कर लेना है। देन उसके बाद यहाँ पे पंचायत सेलेक्ट कर लेनी है, जो भी पंचायत होगी। उसके बाद यहाँ पर आपने मोबाइल नंबर फिल कर लेना है, जो भी किसान का मोबाइल नंबर होगा वो आपने यहाँ पे फिल कर लेना है। जैसे आप फिल करोगे तो उनके नंबर पे यहाँ पे आप जैसे सेंड करोगे तो एक ओटीपी उनके नंबर पे जाएगा, वो ओटीपी आपने यहाँ पे फिल कर लेना है और उनका मोबाइल नंबर वेरीफाई कर लेना है। ओटीपी फिल करने के बाद ये आपको रिडायरेक्ट कर देगा सीएससी अकाउंट में, जहाँ पे आपको थर्टी सिक्स रुपीज़ जो है वो पेमेंट कटवानी पड़ेगी। आप कस्टमर से जो वो हंड्रेड रुपीज़ तक चार्जेस ले सकते हैं pm daksh kisan portal पे रजिस्ट्रेशन के। इन्होंने जो है इस ऑर्डर में दिया है, जो ऑर्डर इन्होंने निकाला है उसमें दिया गया है कि अगर आप सीएससी के अंडर किसी भी किसान के अगर आप daksh portal पे रजिस्ट्रेशन करते हो तो आप हंड्रेड रुपीज़ तक चार्जेस ले सकते हो, और अगर आप सारथी पोर्टल पे रजिस्टर करते हो तो वहाँ पे आप फिफ्टी रुपीज़ ही चार्जेस ले सकते हैं। यह ऑर्डर जो है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूँगा। देन उसके बाद जैसे ही आपकी पेमेंट डन हो जाएगी सीएससी से तो आपके पास एक ट्रांजैक्शन स्लिप इस तरह से जनरेट हो जाएगी। यहाँ पे जो है आप उनको ये ट्रांजैक्शन स्लिप दे सकते हो। देन उसके बाद जैसे ही आप रजिस्टर कर दोगे और अपने डैशबोर्ड में आ जाओगे तो यहाँ पे जितने भी आप एनरोलमेंट करोगे किसान की वो यहाँ पर आपको शो हो जाएंगे। उसके बाद ऐड न्यू यूज़र पे क्लिक करके आप सीएससी के थ्रू बाकी और न्यू रजिस्ट्रेशन कर सकते हो और यहाँ पर माई प्रोफाइल में आके आप अपनी प्रोफाइल वगैरह चेक कर सकते हैं। एक बार रजिस्टर होने के बाद आपने फिर से आ जाना है होम पेज पे और लॉगिन पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद अगर वो किसान लॉगिन करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपने सेकंड ऑप्शन यानी ओटीपी लॉगिन पे क्लिक कर लेना है और उनका मोबाइल नंबर यहाँ पर आपने फिल कर लेना है सेकंड वाले सेक्शन पे ओटीपी लॉगिन पे। और अगर आप विदाउट सीएससी करते हैं तो आपने यहाँ पे क्रिएट न्यू यूज़र अकाउंट पे क्लिक करके यहाँ पे आपने सेम डिटेल फिल करनी है और उनका जो है वो एक न्यू यूज़र अकाउंट क्रिएट कर लेना है। जिस भी farmer की आपने एनरोलमेंट की है उसको लॉगिन करने के लिए यहाँ पे आपने सेकंड ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है ओटीपी लॉगिन। उसके बाद जो नंबर आपने वहाँ पे फिल किया था वो नंबर आपने यहाँ पे फिल कर लेना है और सेंड ओटीपी पे क्लिक कर लेना है। एक ओटीपी उनके नंबर पे चला जाएगा, वो ओटीपी आपने यहाँ पे फिल कर लेना है। आपके पास इस तरह से जो farmer अकाउंट है वो लॉगिन हो जाएगा। यहाँ पर होम पेज में जो जो कोर्स वो इनरोल करेंगे वो यहाँ पर शो हो जाएंगे और कितने परसेंट उन्होंने कंप्लीट किया उस कोर्स में वो भी यहाँ पर शो हो जाएगा। एक न्यू कोर्स एनरोलमेंट करने के लिए सबसे पहले आपने यहाँ पर होम पेज पे क्लिक कर लेना है।
उसके बाद यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पे आपको पहले शो हो जाएगा माई कोर्सेज जिनमें आप एनरोल हो चुके हैं। उसके बाद जिस भी कोर्स में वो ज्वाइन करना चाहते हैं वो कोर्स आपने यहाँ पर सेलेक्ट कर लेने हैं। जिस भी कोर्स में वो अपना एनरोलमेंट करना चाहते हैं यहाँ पे आपको सभी कोर्सेज शो हो जाएंगे। जिस भी वो जिसमें भी वो अपना एनरोलमेंट करना चाहते हैं वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना होगा। यानी जो भी लिंक दिया गया है उस पर आपने क्लिक कर देना। उसके बाद उसकी कैटेगरीज आगे शो हो जाएंगी, जिसमें भी आप एनरोलमेंट करना चाहते हैं वो यहाँ पर आप फिर से सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर आप ऊपर जो लिंक दिया गया है उस पर आपने क्लिक कर लेना और यहाँ पर आपको आ जाएगा एनरोल मी, इस पर आपने क्लिक कर लेना। उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ चैप्टर वीडियोस वगैरह दी गई होंगी, ये सभी आपको कंप्लीट करनी है। जैसे कि इसमें टोटल चार चैप्टर दिए गए हैं। सबसे पहले आपने फर्स्ट चैप्टर पे क्लिक कर लेना और यहाँ पर आप और यहाँ पर आपके पास वीडियो शो होगी, वो वीडियो आपने देख लेनी है। और अगर आप यहाँ पे आप पावर पॉइंट स्लाइड देखना चाहते हैं तो स्लाइड के थ्रू भी आप इसे कोर्स को रीड कर सकते हैं। एक बार रीड करने के बाद यहाँ पे आपने क्विज़ टेस्ट करना है। क्विज़ जैसे आप कंप्लीट करोगे उसके बाद यहाँ पर आपको एक लास्ट में सर्टिफिकेट भी मिलेगी जब आप ये पूरा कोर्स कंप्लीट कर लेंगे। इसका जो बेनिफिट है वो यही है कि जब आप कोर्स एनरोलमेंट करते हो और उस कोर्स में आप जब सीख जाते हो, उसके बाद जब आप इस कोर्स में टोटल कंप्लीट करते हो तो लास्ट में आपको इसकी सर्टिफिकेट भी मिलती है। तो इसका यही बेनिफिट है, ये एक स्किल डेवलपमेंट कोर्स है। यहाँ पर आप जो है अपने स्किल बढ़ा सकते हैं किसी भी कोर्स में एनरोलमेंट करके। यहाँ पर आपको यहाँ पर आपको चारों लैंग्वेज में सीखने को मिलेगा, आप कैसे खेती बाड़ी वगैरह कर सकते हैं, वो सब कोर्सेज यहाँ पे दिए गए हैं, तो जहाँ पे आप अपने स्किल डेवलपमेंट कर सकते हैं। तो सैम इसी तरह जो हमारा दूसरा पोर्टल है kisan sarthi, उसमें भी सेम यही चीज़ें हैं, लेकिन इसमें जो सर्टिफिकेट दी जाती है उसमें वो सर्टिफिकेट वगैरह नहीं दी जाती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं kisan sarthi के बारे में भी, इसमें भी सिंपल आप शो इंटरेस्ट पे क्लिक करके उसके बाद अपनी एक यूज़र आईडी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अगर कोई भी आपको हेल्पलाइन वगैरह चाहिए तो आप यहाँ पे टोल फ्री नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं। और सर्विसेज में जाकर अगर हम देखें तो यहाँ पे क्या क्या सर्विसेज दी गई हैं वो सब यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगी। तो मेरे ख्याल से kisan sarthi से जो daksh kisan है वो बहुत अच्छा पोर्टल है। अगर हम इसकी इंटरफेस वगैरह की बात करें और इसमें जो सपोर्ट वगैरह दिया गया है वो बहुत अच्छा है, जहाँ पे आपको चैट बोट और इवन के व्हाट्सएप पे भी आप चैट कर सकते हैं। सो आई होप ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी और इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो अगर इसके रिलेटेड आपने कुछ भी पूछना है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। So okay guys, thank you, thank you so much for watching this video.